अकोदिया पुलिस को एक नावालिक लड़की के मामले में सफलता मिली है मामला यह है कि दिनांक 8 दिसंबर को फर्यादी सिद्धु से पिता गंडपसी राजपूत उम्र 45 वर्ष 89 ग्राम अमल पुरा बोलाई ने धाना को दिया पहुँचकर रिपूर्ट दर्ज कराई इसके नावालिक लड़की को को एक ज्याद वक्ती बहला फुसला कर अपाहरण करके ले गया है फर्यादी की सूचना पर पराध एक्रमांग 261 बटे 2023 धारा 363 का पंजीवद गर विवेचना में लिया गया पुलिस सदिक्षक एशपाल से राजपूत तिरिक्त पुलिस सदिक्षक टेस बगहेल स्टी उपी शुजालपूर पिंटु कुमार बगहेल के न परता इमम संदेही की लगतार पताया से कीज़ा रही थी 14 दिसंबर 2000 तेश को मुखवेर के द्वारा सूचना प्राप्त हुई कि सौनकच प्रगती नगर में एक तीन मंजिला मकान के कमरे में अपरता एक लड़के के साथ रह रही है साइबर सेल की मदद लेकर ततकाल टीम को सौनकच रवाना किया गया जहां मुखवेर के बताये अनुसार एक मकान में अपरता को आरोपी नैम सेंपिता नाराइन से राजपूत अमरे किस वर्ष निवासी ग्राम सिलादा के कबजे से बरामत किया जाकर कथन लिए गया इसके आधार पर प्रक्रणम है धारा 366, 376 342 पाचल और 3 बटे 4 पास को एक्ट बढ़ाएगे और आरोपी को घिराफ्तार किया जाकर ने आले में पेश किया गया उक्तसरानी कार्मे धानप्रभारी दीपेश्वयास सायक उपनिरिक्षक लखरलाल वर्मा सायक महिला सायक उपनिरिक्षक नाव विश्वकर्मा प्रधान आरक्षक विपिंसी तौमर आनंद शर्मा आरक्षक होकम रवीर अग्वन्शिवन साइवर सेल के प्रधान आरक्ष विकास तेवारी आरक्षक अनिल सक्सेना और राजिश दांगी की महतपूर भूमिका रही जिनांग आठ वारा तेज को ग्राम बोले के सिद्धू सिंग राजपूर के द्वारा रिपोर्ट की थी कि उनकी नावालिक बाली का बिना बताएगा उस पर से अपरात्रमां 261 धरा कायम किये गया था जिसमें लगातार प्रयास किये जा रहे थे स्रीमान पुली सदिक्षक मोदे साजापूर एवं स्रीमान एस्टूप्यों मोदे सुजापूर के द्वारा नावालिक लड़कियों को दस्तियाब करने के संब्द में निर्जेश दिये गए थे तिम गठित की गए तिम के लगाता प्रयास के जा रहे थे तिम द्वारा जिसके दोरान जो है कल रातरी में हमें सुचना मिली कि जो है वो लड़की वयम जो आपर करने वाला नेम सिंग नाम का लड़का है सिलोधा का वो स्वॉनकष में कही है इस सुचना के आधार पर टीम के मकान में जो है नेम सिंग सिलोधा वादा महां पर उस लड़की नावाली के साथ मिला जिसे लेकर के थाना आये हैं लड़की को उसके कबजे से दश्याब किया गया एवं आरोपी नेम सिंग को गिरफतार किया गया है जिसे नियाले पेश किया जाएगा इस कारी में मेरे विकास तिवारी अनिल सक्सेना एवं राकेश साइबर तिल के आरक्षक तथा आरक्षक रभी एवं आरक्षक हुकम की आहम भूमिका रही है शुजाल पुर से रमेश राजपूत की रपोर्ट